नमस्कार दोस्तों, जय माता दी सभी को। मैं नीटू आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं निफ़्टी बैंकनिफ्टी कल 1 अक्टूबर यानी कि मंगलवार को किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पे अपॉर्चुनिटी बन सकती है, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। साथ में ऑप्शन चेन एनालिसिस भी करेंगे ताकि कल के लिए मार्केट के क्रूशियल लेवल हमको पता लग जाए। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि काफी कुछ आपको नया सीखने को मिले। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंक निफ़्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है, 15 मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। आज दोस्तों बैंक निफ़्टी गैप डाउन खुली और खड़ी खड़ी 3-4 कैंडल रेड बनाई। उसके बाद जो ये पुल बैक आया था इसको मैंने कैप्चर किया था और उसके बाद खास इतनी कुछ गिरावट थी नहीं, बस बहुत धीरे धीरे गिर रही, छोटी छोटी कैंडल बना के गिर रही थी। बहुत सारे लोग बोलते कि सर ये मोमेंटम कैसे कैप्चर करें, भाई तुक्के से कैप्चर हो सकता है। जो लोग बोलते हैं कि हमको पहले से पता था कि 3 कैंडल रेड बनेंगी, वो आपको मतलब एक तरीके से ना बहका रहे हैं, कुछ न कुछ आपको कुछ प्रोडक्ट बेचना चाह रहे हैं। क्योंकि इस ऐसे मोमेंटम में ना तो मैं कभी घुसता हूँ, हाँ वो लोग कुछ लोग होंगे एक्सपर्ट होंगे, लेकिन ऐसे अगर कल भी ऐसा मोमेंटम आता है डाउन साइड का खड़ा खड़ा तो फिर मैं प्लानिंग दोस्तों नहीं करता। हाँ अगर मैं आज इस पुल बैक में प्लानिंग नहीं किया होता, पेपर ट्रेड नहीं किया होता, तो फिर मैं ये ब्रेकडाउन पे इस स्विंग पे मैं प्लानिंग कर सकता था, क्योंकि ये हमने डिस्कस किया था कल की वीडियो में, ठीक है। और भले एफ आईज आज ज़्यादा सेलिंग करके गए, डी आईज ने कुछ संभाला है, लेकिन ज़्यादा स्टॉक के अंदर आज भी बिकवाली नहीं थी। बिकवाली थी लेकिन इतनी नहीं थी कि जितनी मार्केट गिरी है, इतने परसेंट पोर्टफोलियो डाउन नहीं हुआ था। और इस तरीके से मैं आइडिया भी लगा रहा हूँ कि ये गिरावट कितनी हेल्थी है कितनी नहीं है। और इसी का जिक्र मैंने 2 दिन पहले भी आप सबको जब यहाँ टॉप में मार्केट थी तब कर दिया था कि हमको थोड़ा सा संभल के काम करना चाहिए क्योंकि दोनों इंडेक्स ओवरबोट हो गए। आप वो मैसेज जाके पढ़ सकते हो। अब ये दोस्तों मार्केट गैप डाउन खुली, हमारी प्लानिंग तो थी कोई नेगेटिव कैंडल बने कोई प्राइस एक्शन बने तभी प्लानिंग करेंगे, लेकिन मार्केट सीधी सीधी खड़ी खड़ी गिरी तो हमने जो राउंड लेवल था 53,000 के आसपास का, यहाँ पे जब इसने पुल बैक दिया तो 60-70 पॉइंट मुझे, मैं कॉल साइड प्लान किया था एक पेपर ट्रेड में, मुझे 60-70 पॉइंट का गेन यहाँ पे मिला। फिर मैंने ज़्यादा हाथ पैर दोस्तों मारे नहीं, क्योंकि बिना बात के अगर आप देखोगे ये 15 मिनट की कैंडल, ये बीच वाली दो ही आधे घंटे की ये कैंडल, ये कुछ भी नहीं थी भाई, ये बिल्कुल साइडवेज कैंडल थी। अगर आप इनको एक, एक मिनट के टाइम फ्रेम में लगाओगे तो ऐसे मार्केट थी, और ऐसी जब मार्केट होती है तो ऑप्शन बायर को कुछ भी नहीं मिलता है। और इसके बाद अगर किसी ने प्लानिंग किया होगा तो बहुत पेशेंस करना हो, पड़ा होगा, तब जाके यहाँ तक कुछ पॉइंट साथ लगे होंगे। इसलिए मैंने फिर बिना बात के हाथ नहीं मारा, क्योंकि हाथ जल जाएगा भाई। अपने पैसे बचा के रखिए, अपना लॉस होने से बचा लेना भी आपका प्रॉफिट है। जब आपको एक बार पॉइंट्स मिल चुके हैं तो कोई फायदा नहीं होता है बिना बात के हाथ जलाने का, ओवर ट्रेडिंग करने का। अब कल कहाँ पे मोमेंटम हो सकती है मार्केट दोस्तों, कहाँ तक गिर सकती है? अगर मैं आपको एक दिन के टाइम फ्रेम में दिखाऊं तो एक दिन के टाइम फ्रेम में आपको जो स्ट्रॉन्ग डिमांड जोन दिखेगा वो दिखेगा बावन हजार दो सौ।
52,950 के आसपास, यानी कि जहां से ठीक ठाक ब्रेकआउट आया था दो तीन दिन साइडवेज कैंडल बनने के बाद, और उसके बाद निकलते तो मुझे लगता है फिर इक्यावन हज़ार पाँच सौ तक आ सकती है। इससे ज़्यादा फिर मैं प्लानिंग भी नहीं कर रहा हूँ कि इससे ज़्यादा मार्केट गिर सकती है। अगर कुछ ऐसा न्यूज़ वगैरह आता है जो मार्केट पे डायरेक्ट इंपैक्ट करता है तो प्लानिंग हो सकती है, लेकिन वो हमको चार्ट में पहले ही दिख जाएगा। फिलहाल के लिए इंट्राडे में अगर मैं बात करूँ तो दोस्तों ज़्यादा मुश्किल मत करना एनालिसिस को, सिंपल रखना। खड़ी खड़ी मार्केट गिरती है तो इग्नोर कर देना, सीधी सी बात है भाई, बिना बात के हाथ मत जलाना, अपने स्ट्रेटजी पे कायम रहिए, अपने प्राइस एक्शन पे कायम रहिए, और बहुत अच्छे अच्छे मोमेंटम उसने आपको कैप्चर करके भी दिए हैं जब नॉर्मल मार्केट होती है, ठीक है। विक्स दोस्तों काफ़ी डाउन थी, उसको भी नॉर्मल होना था, और दोनों इंडेक्स ओवरबोट थे, उनको भी नॉर्मल होना था, जो कि आज नहीं तो एक दो दिन के अंदर हो जाएंगे। अब सिंपल एनालिसिस कैसे रहेगी, हमको एक स्विंग पकड़ना है दोस्तों। अगर आपको वापस से बुलिश बनना है तो ये वाला स्विंग है, यानी कि तिरपन हज़ार दो सौ का है। बैंक निफ़्टी की क्लोजिंग आई है बावन हज़ार नौ सौ अठहत्तर के आसपास। बैंक निफ़्टी अगर फ्लैट खुलती है, गैप अप खुलती है, तिरपन हज़ार दो सौ के नीचे कोई स्विंग बना दे या तिरपन हज़ार दो सौ के ऊपर कोई स्विंग बना दे, दोनों ही सिचुएशन में पचास साठ पॉइंट का, पचास साठ या सत्तर पॉइंट का मैं स्टॉप लॉस डाल के one is to two, one is to three target के लिए मैं कॉल साइड जाना पसंद करूंगा। पहला टारगेट दोस्तों मेरा ये जो मूविंग एवरेज पे क्रॉसओवर बना है, यानी कि तिरपन हज़ार पाँच सौ छः सौ का ये हो जाएगा। उसके बाद मेरा जो टारगेट होगा तिरपन हज़ार आठ सौ का हो जाएगा, जहां से आज गैप डाउन लगी है। यानी कि सीधी सीधी बात है भाई, चाहे गैप अप खुले, गैप अप खुल के थोड़ा सा नीचे आके अगर दो सौ के लेवल को फिर ब्रेक करते हैं तो भी मोमेंटम आ सकता है। फ्लैट खुल के खुल के अगर तिरपन हज़ार दो सौ के आसपास कोई स्विंग बना देती है तो भी मोमेंटम आ सकता है। ये दो सिनेरियो रहेंगे दोस्तों कॉल साइड प्लान करने के। हाँ, एक चीज़ मैं आपको और बताऊंगा, कल फिर निफ़्टी की एक्सपायरी है, फिर निफ़्टी बैंक निफ़्टी का आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ, दोनों का एक अटैच सिस्टम है। तो फिर निफ़्टी को साइडवेज रखने के चक्कर में ये बैंक निफ़्टी को भी साइडवेज रख सकते हैं, लेकिन उसके लिए कहाँ पे हमको हाथ नहीं जलाना वो, वो मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताने की कोशिश करूंगा, ठीक है। अगर बैंक निफ़्टी दोस्तों कल फ्लैट खुलती है और फ्लैट खुलने के बाद ये बावन हज़ार आठ सौ पचास नौ सौ इसके नीचे निकल के कोई स्विंग बनाती है, प्राइस एक्शन बनाती है, डाउन साइड थोड़े से टारगेट बड़े भी मिल सकते हैं, बावन हज़ार दो सौ पचास से लेके तीन सौ तक का टारगेट मिल सकता है, लेकिन उसके लिए प्रॉपर प्राइस एक्शन बनना चाहिए। अगर प्रॉपर प्राइस एक्शन बनता है तो ही मैं सत्तर अस्सी पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के one is to two, one is to three target के लिए मैं पुट साइड जाना पसंद करूंगा। असल में मैं आपको बताऊं, एक हल्का सा दोस्तों जो सपोर्ट है वो बावन हज़ार आठ सौ के आसपास है, तो इसको आप इग्नोर मत करना। अगर मार्केट फ्लैट खुल के नीचे आती है तो बावन हज़ार आठ सौ के लेवल को ब्रेक होने देना, और अगर गैप डाउन खुलती है तो फिर बावन हज़ार आठ सौ नज़दीक हो जाएगा, उसके लिए फिर आपको एक स्विंग बनने का इंतजार करना पड़ेगा, ठीक है। और अगर ज़्यादा बड़ा गैप डाउन खुल जाती है, मान लीजिए सीधा बावन हज़ार छः सौ के आसपास खुल जाती है, तो फिर आपको दोनों साइड मोमेंटम मिल सकते हैं दिन में। दोपहर पहले हो सकता है आपको डाउन साइड मिल जाए, तो आपको यहाँ पे कोई अपॉर्चुनिटी ढूंढनी है, कोई डब्लू पैटर्न बन जाए या यहाँ पे कोई बुलिश कैंडल बन जाए तो यहाँ से मार्केट रिकवरी कर सकती है। मैं दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के कॉल साइड जाना पसंद करूंगा। और अगर मार्केट खुल के दोपहर पहले, मान लीजिए यहाँ पे खुली दोपहर पहले रिकवरी दिखाती है, वो हमको नोटिस वाली स्ट्रेटेजी में पता चल जाएगी, तो फिर जो यहाँ का क्लोजिंग प्राइस है ये गैप भर के फिर मार्केट डाउन साइड आ सकती है। यानी कि दोनों साइड आपको मोमेंटम मिल सकता है अगर मार्केट बड़ा गैप डाउन खुलती है तो। अब इग्नोर कब करना है भाई, जब मार्केट बड़ा गैप अप खुल जाए, सीधी बावन तिरपन हजार चार सौ, तिरपन हजार पांच सौ इस रेंज में दोस्तों अगर बैंक निफ़्टी खुलती है तो फिर आपको ये ट्रैप कर देगी, इसको इग्नोर कर देना, क्योंकि कल फिर निफ़्टी की एक्सपायरी है और फिर बहुत बड़ा स्पेस होगा ऑप्शन सेलर के पास स्टॉप लॉस सेट करने के लिए, क्योंकि यहां से गैप डाउन लगी है तो ऑलरेडी रेजिस्टेंस है, नीचे जहां से गैप अप खुलेगी ऑलरेडी सपोर्ट हो गया, तो कहीं से भी रिकवरी आ सकती है और बड़ी बड़ी स्पाइक भी कैंडल बन सकती है। तो इसके बीच में अगर बैंक निफ़्टी खुलती है तो मूविंग एवरेज भी फेस करनी होगी, ऊपर रेजिस्टेंस भी फेस करना होगा, नीचे आई तो सपोर्ट भी फेस करना होगा, तो काफी पेचीदा मामला हो जाएगा और फिर निफ़्टी के एक्सपायरी के चक्कर में ये साइडवेज रख सकते हैं। ठीक है, पहली पंद्रह मिनट की कैंडल मान लीजिए गैप डाउन खुल गई, पहली पंद्रह मिनट की कैंडल बड़ी बन गई, तो बस थोड़ा सा इंतजार कीजिए, अपने सपोर्ट पे बैंक निफ़्टी को आने दीजिए, यहां से कोई प्राइस एक्शन बनेगा तो हम वापस प्लान कर सकते हैं, अदरवाइज बड़ी पंद्रह मिनट की कैंडल बनने पर भी आपको इग्नोर कर देना। और ये बात आपको फिन निफ़्टी में भी दोस्तों, जो फिन निफ़्टी में काम करते हैं उनको भी ध्यान रखना चाहिए। अगर एक दो घंटे, एक घंटे के अंदर, पहले पहले एक घंटे के अंदर ज़्यादा बड़े मोमेंटम आ जाते हैं तो फिर मार्केट सारा दिन साइडवेज रह सकती है। इन चीज़ों को ध्यान में रखोगे तो एक्सपायरी वाले दिन आप बचे रहोगे, अदरवाइज जो जीरो हीरो के चक्कर में पड़ते हैं भाई उनको पता है, उनको भी खुद भी पता है इस चीज़ का कि महीने में हमेशा वो एक बार मुश्किल से कुछ बना पाते हैं, अदरवाइज वो जीरो ही हो जाते हैं, चाहे वो कितने भी पैसे लगाएं, क्योंकि एक्सपायरी लोगों को लूटने के लिए ही बनाई गई है। ऐसा तो भाई मैं शुरू से ही बोल रहा हूँ जब से दिल्ली एक्सपायरी शुरू हुई है। ठीक है, एक चीज मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, अगर बैंक निफ़्टी कल गैप अप खुलती है ना और फटाक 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 ऊपर जाना शुरू कर देती है तो तिरपन हजार आठ सौ जहां से आज गैप डाउन लगा था, यहां पे अगर कोई नेगेटिव कैंडल बन गई दोपहर को, ठीक है, मान लीजिए गैप अप खुली, दोपहर पहले मार्केट रिकवर किया, यहाँ पे कोई नेगेटिव कैंडल बनी दोपहर को, फिर उसका लो ब्रेक होता है तो वापस मार्केट गिर सकती है। दिन का हाई स्टॉप लॉस डाल के मैं यहाँ से डाउन साइड प्लान कर सकता हूँ। यहाँ या तो यहाँ पे कोई नेगेटिव कैंडल बने या यहाँ पे कोई इस तरीके का प्राइस एक्शन बने, दोनों ही सिचुएशन में ये रेजिस्टेंस है, यहाँ से मार्केट यानी कि बैंक निफ़्टी वापस नीचे मुड़ सकती है। ठीक है, चलिए निफ़्टी को देख लेते हैं। निफ़्टी की दोस्तों क्लोजिंग आई है पच्चीस हज़ार आठ सौ दस के आसपास, ठीक, पच्चीस हज़ार आठ सौ दस पे ही आया सेटल प्राइस होके, ये थोड़ा सा आठ सौ बाईस वैसे दिखा रहा है। निफ़्टी में भी दोस्तों स्पेस है डाउन साइड, निफ़्टी में स्पेस है पच्चीस हज़ार छह सौ तक का।
क्लोजिंग 810 के आसपास है, ये 25,600 तक का निफ़्टी में स्पेस है अगर निफ़्टी नीचे आना शुरू करती है तो। और जो बैंक निफ़्टी ने मुंह दिखाया था, बीच में स्विंग बना था, वो निफ़्टी ने नहीं दिखाया था। निफ़्टी ने बहुत अच्छा मोमेंटम दिखाया, जो हमने कल वीडियो में डिस्कस किया था कि पहली कैंडल नेगेटिव बननी चाहिए, फिर उसका दिन का लो टूट के अगर हमको एक मोड मिल जाता है तो एक मोमेंटम 200 दिन की मूविंग एवरेज तक मिल सकता है। उसके बाद तक था इसके मतलब 200 के नीचे तो मैंने भी प्लानिंग नहीं किया था। तो जिसने निफ़्टी में वीडियो देख के कुछ काम किया होगा तो ठीक ठाक मोमेंटम कैप्चर भी किया होगा। अगर मैं आज की दोस्तों डिस्कस करूँ तो बैंक निफ़्टी का निफ़्टी का डेटा मैंने सुबह अपडेट किया था कि भाई दोनों ओवरसोल्ड है, नेगेटिव हो गए, थोड़ी सी रिकवरी यहाँ से मार्केट दिखा सकते, लेकिन स्विंग बना के बनने दें। अगर वापस दिन का लो ब्रेक करते तो एक मुंह और मिल सकता है, और वो मुंह आपने देख भी लिया होगा। लेकिन जो स्विंग बनाया उसमें मैंने यहाँ पे कैप्चर किया था, तिरपन हज़ार दो सौ का ये कॉल स्ट्राइक प्राइस था सी साइड का। इसमें मेरे ख्याल से 306 का कुछ हाई लगा था, 60-70 पॉइंट इसमें मुझे मिले थे। लेकिन वो कोई कॉल टिप्स नहीं थी भाई, ये पेपर ट्रेड करने के लिए स्टडी होती है और सब हमेशा नहीं पोस्ट करता हूँ मैं। जो वीडियो में अगर जो हम सीखें अगर उससे कुछ मिलता जुलता है तो मैं अपना खाली व्यू शेयर करता हूँ। तो कॉल टिप्स के इसको मत समझना भाई, और ना ही कॉल टिप्स के चक्कर में आप इस चैनल को ज्वाइन कीजिएगा। और ये देखिए, ये मैसेज दोस्तों मैंने कब डाला था, 27 सितंबर को। ये देखिएगा, मुझे लगता है कुछ दिन आप सबको मार्केट में संभल कर काम करना चाहिए और थोड़ा सचेत हो जाना चाहिए। जब मार्केट टॉप में थी मैंने दोस्तों ये मैसेज तब डाला था, आप जाके चेक कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि कोई भयंकर गिरावट होगी, ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि सभी इंडेक्स अपने ओवरबोट जोन में है। थोड़ा ओवरबोट को नॉर्मल करने के लिए या तो कुछ दिन मार्केट साइडवेज रहना पड़ेगा या फिर थोड़ा स्विंग बनाने के लिए नीचे आना पड़ेगा। दिक्कत यह है कि पहले 70% लोगों के पोर्टफोलियो लाल हैं, भले ही इंडेक्स अपने हाई पर हो, अगर थोड़ा सा भी नीचे आ गए तो सबसे ज़्यादा मार स्टॉक पर पड़ेगी। ठीक है, अब हम ये सब, हम ये बातें नहीं कर रहे हैं कि हम डर, हम ये बात नहीं कर रहे हैं कि हम डर डरें, बल्कि थोड़ा सावधान हो जाएं। क्या बुराई है सावधान होने में, थोड़ा सा अग्रेसिव सोच नहीं रखनी है बाइंग साइड। ये मैसेज दोस्तों मैंने 27 सितंबर को जो, अब किसी को इन चीज़ों से फ़ायदा होता है, किसी को इन चीज़ों से फ़ायदा नहीं होता है, तो क्या बता सकते हैं आप। दोस्तों ये चैनल है, ज्वाइन कर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, नहीं तो कमेंट में मैं पिन कर दूंगा ओरिजिनल चैनल का लिंक। बस एक चीज़ याद रखिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक से ही ज्वाइन करना है, कमेंट में पिन किए हुए लिंक से, क्योंकि अगर आप सर्च करोगे ना, बहुत ज़्यादा फ्रॉड चल रहा है भाई, इस लोगों से, इस नाम से बहुत सारा फ्रॉड चैनल मिलेंगे आपको, उनके सब्सक्राइबर आपको हमसे 3-4 गुना ज़्यादा दिख सकते हैं, लेकिन वो फेक सब्सक्राइबर हैं, बोट सब्सक्राइबर हैं, उनकी पोस्ट पर ऐसे व्यूज़ नहीं मिलेंगे 30,000, 40,000, 45,000, क्योंकि वो बोट सब्सक्राइबर हैं ना भाई। मेरा कोई पेड ग्रुप है, ना मेरा कोई व्हाट्सअप ग्रुप है, ना मेरा कोई इन्वेस्टमेंट प्लान है, ना मैं कॉल टिप्स एडवाइस देता हूँ। प्लीज़ मेरे नाम से भाई किसी को एक पैसा, एक फूटी कौड़ी किसी को ना दें कॉल टिप्स के लिए, ठीक है। चलिए निफ़्टी को देखते हैं। निफ़्टी में दोस्तों सिंपल है एनालिसिस, और भी ज़्यादा बैंक निफ़्टी के मुकाबले, क्योंकि निफ़्टी में दो रेंज है, ऊपर की रेंज है पच्चीस हजार नौ सौ, नीचे की रेंज है पच्चीस हजार आठ सौ, यानी कि आज का लो, ये वाली रेंज है। अगर इसके बीच में निफ़्टी खुलती है, यानी कि क्लोजिंग आई है पच्चीस हजार आठ सौ दस पे, अगर निफ़्टी फ्लैट खुलती है, दस बीस पॉइंट ऊपर नीचे खुलती है, तो तब तक मैं बुलिश नहीं बनूंगा जब तक ये पच्चीस हजार नौ सौ के आसपास कोई स्विंग बना के ऊपर ब्रेकआउट नहीं दे देती। अगर पच्चीस हज़ार नौ सौ के ऊपर निकलती है कोई प्राइस एक्शन बना के, तो मेरा टारगेट छब्बीस हज़ार का हो जाएगा। पंद्रह बीस पॉइंट का एसएल डाल के मैं कॉल साइड जाना पसंद करूंगा। ये फ्लैट ओपनिंग की थी। अगर गैप अप भी पच्चीस हज़ार नौ सौ के आसपास हो जाए तो थोड़ा सा इंतजार करना, या तो थोड़ा सा नीचे आने देना, नीचे आके अगर गैप फिल करके फिर से पच्चीस हज़ार नौ सौ को ब्रेक करे तो मैं बुलिश बनूंगा, या फिर अगर गैप अप खुल के नौ सौ के आसपास कोई पॉजिटिव कैंडल बना के पच्चीस नौ सौ के ऊपर निकल के कोई स्विंग बनाती है तो छब्बीस हज़ार का मेरा टारगेट हो जाएगा। पंद्रह बीस पॉइंट का एसएल डाल के मैं कॉल साइड जाना पसंद करूंगा। डाउन साइड भी दोस्तों सिंपल है, आज का जो लो है वो मार्क करके रखिएगा, फ्लैट खुलती है, लो के नीचे निकल के एक और स्विंग बना देती है तो फिर हमको दो सौ, दो सौ, डेढ़ सौ, दो सौ पॉइंट का मोमेंटम और देखने को मिल सकता है। पंद्रह बीस पॉइंट का एसएल डाल के मैं पुट साइड जाना पसंद करूंगा। अगर दोस्तों गैप डाउन खुलती है तो फिर आज वाला सिनेरियो देखना, यानी कि गैप डाउन खुले, एक नेगेटिव कैंडल बनाए, दिन का लो भी ब्रेक हो प्लस एक स्विंग भी बने। जैसे कि आज देखिएगा नेगेटिव कैंडल बनी, दिन का लो अगली कैंडल में, मैं एक बार दोबारा से बता दूं, ये नेगेटिव कैंडल थी, फिर दिन का लो ब्रेक हुआ, एक स्विंग बना, एक अच्छा मोमेंटम मिला। तो इस चीज को आप ध्यान रखिएगा, हल्का गैप डाउन हो, हल-, गैप अप, हल्का ज्यादा गैप डाउन हो, एक नेगेटिव कैंडल बन के दिन का लो ब्रेक होने के बाद एक स्विंग जरूर बनने देना। बैंक निफ़्टी की तरह अगर खड़ी खड़ी गिरती है तो इग्नोर कर देना। अगर ऐसा स्विंग बनता है तो आप स्विंग के ऊपर भी एसएल डाल सकते हो। अगर एसएल आपका हिट होता है तो फिर एक डब्ल्यू पैटर्न बन जाएगा और आप फिर दूसरी साइड भी बैठ सकते हो, क्योंकि आपको एक डब्ल्यू पैटर्न मिल गया है, ठीक है। अदरवाइज एसएल बहुत मुश्किल से स्विंग के हिट होते हैं। अगर स्विंग के ऊपर आप एसएल डालोगे तो डेढ़ सौ, सौ पॉइंट आपको डाउन साइड और मोमेंटम देखने को मिल सकता है निफ़्टी के अंदर, ठीक है। चलिए ऑप्शन चेन को देख लेते हैं। ये निफ़्टी के ऑप्शन चेन है और निफ़्टी के ऑप्शन चेन में आपको दिखेगा वहीं जो हमने चार्ट में पढ़ा है, पच्चीस हज़ार आठ सौ पे आपको एक लाख चौंसठ हज़ार तेजी वाले बैठे मिलेंगे छियानवे हज़ार मंदी वालों के मुकाबले। यानी कि पहला सपोर्ट पच्चीस हज़ार आठ सौ है, अगला सपोर्ट पच्चीस हज़ार सात सौ है। रेजिस्टेंस आपको पच्चीस हज़ार नौ सौ मिलेगा, एक लाख अस्सी हज़ार का ओपन इंटरेस्ट है, एक लाख छः हज़ार के मुकाबले इंदामनी राइट करके गए। और इनको देखिए भाई, मतलब दो लाख का ओपन इंटरेस्ट है छब्बीस हज़ार के लेवल पे तेजी वालों का, कम हुआ है पचास हज़ार लेकिन अभी भी बहुत ज़्यादा है, ठीक है। तो पच्चीस नौ सौ के अगर ऊपर निकलती है तो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस हमको छब्बीस हज़ार पे मिलेगा, साढ़े तीन लाख का ओपन इंटरेस्ट है। बाकी दस साढ़े दस बजे के बाद ऑप्शन चेन देखेंगे, डेटा जो भी होगा मैं आपको आज की तरह अपडेट और हमेशा की तरह अपडेट करने की पूरी कोशिश करूंगा। बैंक निफ़्टी में थोड़ा सा क्या हो गया है, देखिए पहले भी हुआ था एक बार जब मार्केट ने एक, एक, एक दिन या दो दिन गिरावट दिखाई थी। जैसे आप देखोगे तिरपन हजार चार सौ के ऊपर मंदी वाले इतने अग्रेसिव होके बैठ जाते हैं कि अब तो बस गया काम तमाम हो गया मार्केट का। ये ये बंदे क्या करते हैं, गिरने नहीं देते मार्केट को, क्योंकि होता क्या है यहाँ पे ज़्यादा पैसे लग गए अब ऑप्शन सेलर के, ऑप्शन सेलर के, ऑप्शन जो राइटर होते हैं उनके मंदी वालों के ज़्यादा पैसे लग गए, तेजी वाले कम बैठे हैं, लेकिन जो ये कम बैठे हैं इनके पास ज़्यादा पैसा, ये क्या करेंगे फिर से खींच देंगे मार्केट को और ये सब लपेटे जाएंगे। ऐसा दो तीन बार मैंने आपको दिखाया है लाइव मार्केट में होता हुआ। तो अगर ये अभी फिलहाल के लिए तो तिरपन हज़ार आपको दिखेगा, सपोर्ट भी है और रेजिस्टेंस भी है, मतलब कांटे की टक्कर राउंड लेवल है। तो तिरपन ऑप्शन चेन के अनुसार अगर तिरपन हज़ार के ऊपर स्विंग बनता है तो 400, 300, 400, 500 ये टारगेट हमको देखने को मिल सकते हैं। लेकिन चार्ट के अनुसार मैं तिरपन दो सौ के ऊपर जब स्विंग बनेगा मैं तभी प्लान करूंगा और इन इन लोगों की फिर पतलून गीली होनी शुरू हो जाएगी और ये मार्केट में ये निकलेंगे और फिर एक अच्छा मोमेंटम हमको देखने, शॉर्ट कवरिंग देखने को मिल सकती है। डाउन साइड अगर आप देखोगे तिरपन हज़ार के नीचे अगर निकलती है, नौ सौ के नीचे अगर निकलती है तो पहला सपोर्ट बावन हज़ार पाँच सौ पे है, दूसरा सपोर्ट आपको बावन हज़ार पे ही जाके दिखेगा। ये लेवल से दोस्तों निफ़्टी बैंक निफ़्टी के। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा ताकि जरूरतों में लोगों तक वीडियो आसानी से पहुंच जाए। अपना कीमती समय निकाल के वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी, जय हिंद।